इलेक्ट्रॉनिक्स के मार्केट में धूम मचाने आ गया है आपके शहर सिवान में आरबी लाइट हाउस, जहां पर आपको मिलेगी हर प्रकार की नंबर वन ब्रांडेड आइटम, जिसमें झूमर, wall lamp, bed lamp, gate lamp, झालर बत्ती, मॉडलर स्विच, सरफेस लाइट के साथ साथ अन्य सभी प्रकार की फैंसी इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स सस्ते और उचित दामों पर उपलब्ध हैं। तो फिर देर किस बात की, आज ही आइए आरबी लाइट हाउस, बड़ी मस्जिद के पीछे, कागजी मोहल्ला रोड, सिवान। हमारा संपर्क नंबर है सात शून्य नौ एक तीन एक आठ चार पाँच पाँच।
नमस्कार, मैं हूं ब्रजेश और आप देख रहे हैं LIVE10NEWS। और इस वक्त मैं मौजूद हूं सिवान जिले के दरौंदा प्रखंड के मड़स पांडेपुर पंचायत में। और आपको बता दें कि पांडेपुर पंचायत से मुखिया प्रत्याशी मेरे साथ मौजूद हैं निरंजन कुमार सिंह, और इनसे हम तमाम तरह के सवाल करेंगे और पांडेपुर पंचायत में क्या अभी तक विकास हुआ है और ये चुनाव में आए हैं तो इनके पास मुद्दे क्या हैं, तमाम तरह के इनसे हम सवाल करेंगे और इनसे जवाब लेंगे। सबसे पहले निरंजन जी, बहुत बहुत आपका स्वागत है मेरे चैनल पे।
आपका भी बहुत बहुत स्वागत है कि आप दरौंदा से पांडेपुर चलकर आए और आकर के पांडेपुर पंचायत के चिंतन करके के कुछ सवाल पूछने का तत्पर हैं।
चलिए सवालों का सिलसिला हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानना चाहेंगे कि आपने मुखिया का चुनाव लड़ने का फैसला क्यों लिया?
हमने तो 2001 में जिला परिषद का चुनाव लड़े थे, जिस समय मोहम्मद शहाबुद्दीन साहब सांसद रहा हुआ करते थे। उस समय हमने जिला परिषद से चुनाव हार गया। हमारा उम्र 21 साल था। यहाँ से दरौंदा 30 नंबर से अनिल सिंह विजयी हुए। उसके बाद हमने निर्णय लिया कि वहाँ सांसद जी का तूती चलता था, जो चाहते थे उनको फंड मिलता था, नहीं चाहते थे नहीं मिलता था। तो हमने निर्णय किया कि भाई चुनाव लड़ने के बाद, जीतने के बाद जनता को आशा होती है अपने प्रतिनिधि से, तो जिला परिषद ऐसा पद नहीं है कि सबको कहीं ना कहीं से विकास किया जा सके, ना मदद किया जा सके। इसलिए हमने निर्णय किया 2006 में कि हम मुखिया पद से लड़ेंगे और अपने पंचायत का विकास करेंगे।
आ, सभी के पास जब पंचायत चुनाव लड़ते हैं और जब क्षेत्र में जनता के बीच जाते हैं तो उनके अलग-अलग मुद्दे रहते हैं, आपके क्या मुद्दे हैं?
जी, हमारी मुद्दत है कि हमने 2021 से दो, 2001 से 2021 तक 20 साल का सफ़र किया है अपने पंचायत का। तो इसमें हमने देखा है कि केवल भ्रष्टाचार का ही विकास हुआ है और किसी चीज़ का विकास नहीं हुआ है। मनरेगा में लूट हुआ है और सारे रोड कागज़ पे ही बन करके पैसा निकाल लिया गया है। हमने जब कंप्लेन हमने किया 2017 में, एक रोड फलपुरा में पीसीसी हो गया कागज़ में छः महीना पहले और एम भी बुक वगैरह हो गया। आज जब हम लोगों ने देखा तो रोड बना ही नहीं था, हमने कंप्लेन किया। उस कंप्लेन में पाँच आदमी पर जाँच करके कंप्लेन के बाद रोड का ढलाई हुआ और पाँच आदमी पे एक एक हज़ार रुपया अर्थ दंड लगा करके डीडीसी साहब, डीएम साहब के द्वारा और उन लोगों को बचा लिया गया।
यानी आपके कहने का तात्पर्य है कि आपके पंचायत में सिर्फ भ्रष्टाचार हुआ है, आप लोगों ने थोड़ी सी पहल की है तो काम कुछ गांव में हुआ है।
जी नहीं नहीं, काम तो मतलब हुआ ही नहीं है। अब इस पंचायत का पैसा कहाँ चला गया है हम लोग को पता ही नहीं चलता है। हम लोग नेट खोल करके देखते हैं, इसलिए कि ऑनलाइन पूरा डिजिटल इंडिया हो गया है। तो डिजिटल इंडिया के माध्यम से जब हम लोग पांडेपुर पंचायत का ऐप खोलते हैं विकास का, तो केवल कागज़ में ही विकास हुआ है कि इतना सोख्ता हो गया, इतना रोड बन गया, इतना नाली हो गया, यहाँ यहाँ फेवर ब्लॉक बन गया, लेकिन कहीं पर बना हुआ हम लोगों को नज़र से नहीं दिखता है।
आपके मुद्दे क्या हैं? आप क्या मुद्दे लेकर क्षेत्र में उतरे हुए हैं जनता के बीच?
जी, हम लोगों की मुद्दा है कि सर्वप्रथम राशन कार्ड के लिए दलाल लोग, हमारे मुखिया के दलाल लोग तीन तीन हज़ार रुपया, दो दो हज़ार रुपया जनता से गाढ़ी वसूली करके राशन कार्ड धनी मनी आदमी को बनवाए हैं और गरीब जनता तड़प रही है। तो हमने तय किया है कि दिसंबर में आठ दिसंबर को चुनाव है, दस को काउंटिंग है और जनवरी में हम लोग घूम घूम करके जितने गरीब लोग हैं मानक के हिसाब से राशन कार्ड के उपभोक्ता लायक हैं, सबको हम लोग घूम के एक रुपया नहीं लगेगा, सबको राशन बनवा देंगे, ताकि घूमने के बाद कोई ये नहीं कहे कि हमको राशन नहीं मिलता है।
शिक्षा स्वास्थ्य को लेकर कोई आपके पास प्लानिंग वगैरह?
जी, प्लानिंग तो है। हमारे पंचायत में छः गांव है, छः गांव में सभी गांव में विद्यालय है, कहीं प्राथमिक विद्यालय है और कहीं मिडिल स्कूल है। अभी अभी मुख्यमंत्री जी का जो योजना चल रहा था कि प्रत्येक पंचायत में हाई स्कूल खोला जाएगा, तो मेरे पंचायत में भी हम लोगों ने प्रयास किया, शिक्षा मंत्री के हम लोगों ने सांसद से लिखवा करके दिया, तो हमारे पंचायत में भी हाई स्कूल का शुभारंभ हो गया है। सर्वप्रथम दिक्कत है मेरे पंचायत में कि यहाँ पर अभी तक तीन मुखिया रहे हैं, एक मुखिया लगातार 20 साल रहे हैं, एक ही बार चुनाव हुआ, 20 साल चुनावे नहीं हुआ, और दो दो आदमी दस दस साल हुए। जनता यहाँ की दस दस साल दो दो टर्म मौका दी, लेकिन इन लोगों ने विकास का कार्य नहीं किया। यही एक पंचायत ऐसा पांडेपुर है, यहाँ का जनता का दुर्भाग्य है कि अभी तक यहाँ एक उप स्वास्थ्य केंद्र भी नहीं बन पाया, यहाँ पोलियो का दवाई पिलाने वाला भी कोई नर्स नहीं है। तो हमारा प्लान है कि एक महीना के अंदर स्वास्थ्य मंत्री श्री मंगल पांडे जी के यहाँ हमारा शिष्टमंडल जाएगा, जाकर के एक महीना के अंदर उप स्वास्थ्य केंद्र का व्यवस्था कराया जाएगा।
पांडेपुर पंचायत की जनता से क्या अपील करना चाहेंगे आप?
जी, जनता से तो अपील करेंगे ही। दूसरी हमारी सवाल है कि हमारे यहाँ पोस्ट ऑफिस नहीं है, छः गांव में कहीं भी एक पोस्ट ऑफिस नहीं है। छः गांव का पोस्ट ऑफिस छः जगह है। किसी का पोस्ट ऑफिस जलालपुर अथी एक सार है, किसी गांव का पोस्ट ऑफिस चंचौरा है, दोनों सारण जिला में पड़ता है। किसी का जलालपुर है, किसी का रुकुंदीपुर है, किसी का रसूलपुर है। इतना लोगों को कष्ट है। वो जो मुख्यमंत्री वृद्धजन पेंशन योजना का जब स्कीम चल रहा है तो हमारे सहदौली के निवासी लोगों को, हमारे पांडेपुर के निवासी लोगों को पेंशन के लिए बहुत कठिनाई का सामना करना पड़ा। उनका आधार पर चेंज करवाना पड़ा, जिसमें बहुत परेशानी हुई। जलालपुर जब चेंज करवा के जलालपुर पोस्ट ऑफिस सिवान जिला करवाए, तब उन लोगों का पेंशन हो रहा है। अभी बहुत लोगों का बाकी है। तो हमारा उद्देश्य है कि यहाँ पोस्ट ऑफिस भी छः महीना के अंदर हम इस छः गाँव में कहीं ना कहीं करवाएंगे।
यानी मान के चला जाए कि अगर जनता आपको जनप्रतिनिधि बनाती है पांडेपुर पंचायत से, तो आपका जो प्लानिंग है शिक्षा, स्वास्थ्य, पोस्ट ऑफिस, उप स्वास्थ्य, सभी पे लगातार आप काम करेंगे, विकास को लेकर यानी आप प्रतिबद्ध रहेंगे।
जी जी, विकास के लिए प्रतिबद्ध रहेंगे। जनता से हमारी अपील है, पांडेपुर के हमारे भाग्य विधाता थे मतदाता मालिक लोगों से हमारा अपील है कि अगर आप लोग कोशिश करके, हम लोग हम तो सभी से अपील कर चुके हैं कि भाई हम तो तीन बार मुखिया से चुनाव लड़े, कभी तेईस वोट से कभी उनचास वोट से चुनाव थोड़ा थोड़ा सा से हार गए। कहीं ना कहीं भ्रष्टाचारी लोग पैसा से खरीद लिया, पायल बांट करके लोगों को प्रभावित कर दिया, दारू पिला करके प्रभावित कर दिया। हमारा इतिहास है कि आज तक कोई उंगली नहीं उठाएगा कि निरंजन सिंह किसी को दारू पिलाए हैं या किसी का वोट खरीदने का कोशिश।
बिहार में शराबबंदी है तो फिर दारू कैसे पिलाते रहे हम लोग?
वो तो सरकार भी जान रही है, डेली गाड़ी पकड़ा रही है, सारे लोग दारू पी रहे हैं। ठीक है, आप पिलाने वाले पिला रहे हैं, एक हम ही ऐसा शख्स हैं प्रत्याशी कि जिनके ऊपर उंगली कोई नहीं उठा सकता है कि किसी को दारू पिलाते हैं या पिलाएंगे।
जी।
और जनता से मेरी अपील है, मैं अपील कर चुका हूं कि हे पंडा पांडेपुर पंचायत के मतदाता मालिकों, अगर आप लोगों को विकास चाहिए तो अगर आप लोग हमको जिताते हैं और सिवान जिला में दो सौ तिरानवे पंचायत है।